ये है नेपाली सेना और इस पे गर्व करते हैं नेपाल के लोग। नहीं दोस्तों, नेपाल के तो करते ही करते हैं, भारत के लोग भी इस पे गर्व करते हैं। कारण ये भारत के लिए भी लड़ती है। ये दुनिया की सबसे प्राचीन सेनाओं में आती है, क्योंकि इस सेना के जो शब्द हैं वो पीर्तना, बाहिनी, सेनामुख, गण, गुल्म, सेनापति, प्रधान सेनापति, उपरथी, महारथी, ऐसे शब्दों का प्रयोग किया जाता है जो लगभग पाँच हजार सात हजार साल पुराने हैं। और हिंदू जो ग्रंथ हैं उनमें इन शब्दों का प्रयोग है, जो प्राचीन ग्रंथ हैं इस दुनिया के, उन ग्रंथों में इन शब्दों का प्रयोग मिलता है। तो हम मान सकते हैं कि ये दुनिया की प्राचीन सेनाओं में एक है या सबसे प्राचीन सेना है। हालांकि कहा जाता है कि ये 1770 के बाद बनी, लेकिन इस सेना में जिन शब्दों का प्रयोग किया जाता है वो सबसे प्राचीन शब्द हैं। इस सेना ने सेकेंड world वार में आठ बड़े युद्ध लड़े हैं, जिनमें पांच युद्धों में पूरी तरीके से जीत हासिल की है। ये सेना अपने घर से हजारों किलोमीटर दूर जाके यूरोप में लड़ी है, अफ्रीका में लड़ी है, म्यांमार, मलेशिया, जावा, सुमात्रा, इन सारी जगहों पर लड़ी है। एक समय में ये सेना पूरी दुनिया में मशहूर मानी जाती थी। हालांकि आज भी मशहूर है, लेकिन आज डायरेक्ट किसी युद्ध में ये सेना शामिल नहीं है, बल्कि दुनिया में शांति की स्थापना करने के लिए इस सेना से सबसे ज्यादा जवान भेजे जाते हैं। आज शिवरात्रि है, इस सेना का स्थापना दिवस है। इस सेना का जो निशान है वो भी भगवान शिव के नाम से ही है। शिव जो है हिंदू शास्त्रों के अनुसार अनादि है, उनका जन्म नहीं हुआ और ये सेना कहीं न कहीं शिव से संबंध रखती है, इसलिए हम मान सकते हैं कि ये सेना दुनिया की प्राचीन सेनाओं में एक है। भले ही हम कहें कि 1770 के बाद इस सेना को बनाया गया, लेकिन इसमें जो शब्दों का इस्तेमाल किया गया है वो 1770 के शब्द नहीं है, बल्कि 5000 6000 साल पुराने शब्द हैं। इस सेना पे, ये नेपाल की सेना है, लेकिन गर्व इसमें नेपाली लोग तो करते ही हैं, भारत के लोग भी करते हैं, क्योंकि गोरखा भारत की तरफ से भी हर वार में लड़ते हैं। और भारतीयों का मानना है कि गुरु गोरखनाथ की संतान ही गोरखा लोग हैं और गुरु गोरखनाथ को भारत में भगवान की उपाधि दी गई है। एक बहुत बड़े योग की, योगी की उपाधि दी गई है गुरु गोरखनाथ को, और कहा जाता है गोरखाओं का संबंध गुरु गोरखनाथ से ही है।
गुरु गोरखनाथ ने नेपाल में जाके तपस्या की, तब उस जिले का नाम गोरखा पड़ा। गोरखा का संबंध गौरक्षक से माना जाता है। पहले गोरखा को गोरछा कहा जाता था। गोरछा गौ रक्षा से बना है भारतीय हिंदुओं के अनुसार, यानी गाय की रक्षा करने वाला। हालांकि नेपाल में इसकी परिभाषाएं कुछ अलग हो सकती है, लेकिन भारत में इसकी परिभाषा गौ रक्षा से संबंधित है। अलग-अलग चीजों में अलग-अलग मतलब निकाल दिया गया है गोरखा शब्द का। कुछ भी हो, भारत की तरफ से ये हजारों साल से लड़ रहे हैं। जैसे महाभारत युद्ध में खस और किराती लोगों का शामिल होना, जैसे पांचाओ और कनिष्क वार में खस और किराती लोगों का शामिल होना। और भारत में जब भी अटैक हुआ है उनका टेंशन कुछ न कुछ नेपाल से जरूर हुआ है। जैसे शमसुद्दीन इलियास के समय में भी नेपाल पे अटैक कर दिया गया था। यानी भारत में जब भी मुगल सत्ता आई तो उनका तनाव नेपाल से जरूर रहा है। फिर ब्रिटेन की सत्ता आई तो ब्रिटेन के साथ में भी नेपाल की पांच लड़ाइयां हुई हैं, जिनमें शुरुआती तीन युद्धों में नेपाल की जीत बताई जाती है और अंत में दो युद्ध नेपाल हार जाता है। अगर दुनिया के जो बड़े एजुकेटेड लोग हैं वो सही से इस सेना की छानबीन करेंगे और इस सेना में जिन शब्दों का प्रयोग किया जाता है उन शब्दों की छानबीन करेंगे तो वो निश्चित तौर पे इसे दुनिया की सबसे पुरानी पाँच हजार सात हजार साल पुरानी सेना घोषित कर देंगे। इसका मुख्य कारण है इस सेना का स्थापना दिवस और इस सेना में प्रयोग किए गए शब्द।